हेलो एंड welcome. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कैसे हम PowerPoint प्रेजेंटेशन को रिकॉर्ड कर सकते हैं with audio and video. Now हमारी प्रेजेंटेशन रेडी है, हम चाहें तो एक स्लाइड की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं या पूरे प्रेजेंटेशन की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। जो रिकॉर्डिंग हम करते हैं, जो फाइल हमारी बनेगी उसको एज अ वीडियो फाइल हम सेव कर सकते हैं या एज अ स्लाइड शो भी रन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अंडर रिकॉर्ड ऑप्शन आपको दो ऑप्शंस दिखेंगे, from beginning, from current slide. हमने फ्रॉम बिगनिंग सेलेक्ट कर रखा है तो हम यहाँ से क्लिक करेंगे। जैसे ही आप फ्रॉम बिगनिंग पे क्लिक करते हैं, ये स्क्रीन आपके सामने आएगी। यहाँ पे आपकी स्लाइड आप देख सकते हैं। एट द टॉप आपके पास एडिट ऑप्शन है जो प्रेजेंटेशन के लिए है। यहाँ कंट्रोलर है जो कि आपको रिकॉर्डिंग का टाइम दिखाएगा। रिकॉर्ड बटन है, आप यहाँ से पॉज कर सकते हैं रिकॉर्डिंग को या रीटेक कर सकते हैं रिकॉर्डिंग की। कैमरा ऑप्शन भी है, आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है तो आप इस बटन को टर्न कैमरा ऑन को क्लिक कर दीजिए। ये ऑडियो का ऑप्शन है एंड यहाँ सम मोर ऑप्शंस रिकॉर्डिंग के लिए अवेलेबल हैं। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप माइक्रोफोन सेलेक्ट कर सकते हैं, कैमरा, एंड यहाँ पे जो हमने रिकॉर्डिंग करी है इसके लिए दो ऑप्शंस मिलते हैं कि जो रिकॉर्डिंग हमारी पर्टिकुलर स्लाइड पे है, करंट स्लाइड पे, उसको रिमूव करना हम डिलीट करना चाहते हैं, या जो रिकॉर्डिंग सभी स्लाइड्स पे है हम उसको रिमूव करना चाहते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस आपके सम मोर ऑप्शंस में आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर आपने अपनी स्लाइड पे कुछ नोट्स ऐड कर रखे हैं तो वाइल रिकॉर्डिंग अगर वो आपको रीड करना है तो आपको यहाँ पे वो दिखेंगे और आप उसको रीड करके अपनी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। प्लस आप अगर इस पर्टिकुलर टेक्स्ट जो नोट्स आ रहे हैं उसको उसका साइज़ इंक्रीज़ करना चाहते हैं ताकि आप इजीली देख करके पढ़ सकें तो आप वो भी कर सकते हैं। इंक्रीज़ या डिक्रीज़ का ऑप्शन है यहाँ पे। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे जितनी भी स्लाइड्स हैं वो यहाँ पे आप मूव कर सकते हैं। वन टू थ्री जो भी स्लाइड्स आपको सेलेक्ट करनी है आप इन कंट्रोलर से उन स्लाइड्स पे जा सकते हैं। अगर हम राइट हैंड साइड पे देखें तो सेलेक्ट द कैमरा मोड, यहाँ पे शो बैकग्राउंड और ब्लर बैकग्राउंड। अगर आपने कैमरा ऑन कर रखा है तो अगर शो बैकग्राउंड है तो पीछे की चीज़ें दिखेगी, आप उसको ब्लर करना चाहते हो केवल आपका चेहरा दिखे तो आप वो ऑप्शंस, ये दो ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। व्यूज़ पे क्लिक करें तो slide view, presenter view and teleprompter view आपके लिए तीन व्यूज़ यहाँ पे अवेलेबल हैं।
इस स्लाइड के नीचे आप यहाँ कुछ और ऑप्शंस देख पा रहे हैं। This is laser, laser pointer. अगर मैं यहाँ पे जब रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूँगी, मैं लेज़र यूज़ करना चाहूँ कुछ पर्टिकुलर पोर्शन को एम्फेसाइज करने के लिए, तो हम लेज़र यूज़ कर सकते हैं। इरेज़र भी अवेलेबल है, पेन एंड हाइलाइटर भी है। तो इन सारी चीज़ों को यूज़ करके हम अपनी प्रेजेंटेशन रिकॉर्ड कर सकते हैं। प्लस आपके पास ये ऑप्शंस हैं, कलर के ऑप्शंस, जो कि आप पेन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो हम रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं। ये मेरी फर्स्ट स्लाइड है, तो रिकॉर्डिंग के लिए हम स्टार्ट करेंगे। हेलो एंड वेलकम। आज हम सिक्योर ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की बारे में बात करेंगे। तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस होते क्या हैं? सो, ये एक पेमेंट मेथड है जिससे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं fund over electronic media. Then online transaction process is secure and password protected. हम नेक्स्ट स्लाइड पे आ गए। सिंस uh, ये मैं आपको बता रही हूँ, आप रिकॉर्डिंग में नहीं ये डालेंगे। देन uh, आप यहाँ रीड कर सकते हैं। कभी भी आपको पेन यूज़ करना है आप पेन यूज़ कर सकते हैं, हाइलाइटर यूज़ करना है तो आप हाइलाइटर यूज़ करके कुछ चीज़ों को बता सकते हैं वीडियो के टाइम पे। नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं। Use antivirus and firewall, check for digital certificates and सारी चीज़ें आप जो भी बोलना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, आप इस रिकॉर्डिंग में रिकॉर्ड कर सकते हैं। And then we come to the end of the slide. अब आपने रिकॉर्डिंग कर ली, आप स्टॉप बटन पे क्लिक कर दीजिए, स्टॉप रिकॉर्डिंग। हमारी रिकॉर्डिंग हो गई। आप इसको रीटेक करना चाहते हैं आप रीटेक कर सकते हैं। जैसे ही आप रीटेक करेंगे फिर से आप फर्स्ट स्लाइड पे जाइए, वहाँ से रिकॉर्डिंग करिए। एक बार ही आपका ये रिकॉर्डिंग हो गया तो यहाँ पे एक्सपोर्ट बटन है, ये आप चाहें तो as a video file save कर सकते हैं। तो क्लिक करिए एक्सपोर्ट पे, आप ये विंडो देखेंगे, increase your reach with window, यहाँ आप रिकॉर्डिंग का नेम दे देंगे। ये यहाँ पे full H D one zero eight zero pixel पे सिलेक्टेड है और जो भी आपको जहाँ भी सेव करना है dot M P four selected है, वहाँ पे आप या तो ब्राउज़ करके आप सेव कर दीजिए या फुल पाथ दे करके आप कर लीजिए। अगर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना है तो आप कस्टमाइज एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो सेम विंडो ओपन होगी, जब जो कि हम फाइल पे एंड एक्सपोर्ट पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पे आप वीडियो रेजोल्यूशन एंड बाकी चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हम Export Video पे क्लिक करते हैं तो थोड़ा सा वो टाइम दिखाएगा, यहाँ पे आपको वो दिखाएगा कि आपका जो वीडियो रिकॉर्डिंग है वो एक्सपोर्ट हो रहा है एंड देन आपको वापस आपकी प्रेजेंटेशन पे ले जाएगा।
जैसे ही आपका वीडियो एक्सपोर्ट हो जाता है, आपको वापस आपकी प्रेजेंटेशन पे आ जाएंगे और यहाँ आपको दिखेगा video exported successfully. You can click the video and share with others. तो हम चाहें तो इस स्लाइड शो को रन कर सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं जो हाईलाइटिंग आपने की है वो सारी यहाँ पे अवेलेबल होती हैं। एंड uh, आप चाहें तो एज अ इस वीडियो को भी रन कर सकते हैं। Let's see this video.
Hello and welcome.
तो ये वो रिकॉर्डिंग है जो कि हमने की है, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस ये लेज़र हमने यूज़ किया था।
आज हम सिक्योर ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की बारे में बात करेंगे। तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस होते क्या हैं? यूज़ करना है आप pen use, then keep a card for your dedicated card for online transactions. ये सारी चीज़ें आप जो भी डिस्कस करना चाहते हैं।
So using the simple steps हमने डिस्कस कर लिया कि कैसे PowerPoint प्रेजेंटेशन को रिकॉर्ड कर सकते हैं with audio and video. For more such video stay tune and thank you for watching.